हेलो फ्रेंड्स बेलकम बैक टू मैं चैनल आज की वीडियो में फिर से हमें एक नए तोरन का डिजाइन सिखेंगे तो चलिए वीडियो में बने रहें तो हमने रेट करण का उल लिया है और 7 mm का फ्रोस्या है तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं तो सबसे पले हमें नोट बुनाना है नोट बुना लेंगे फिर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा बाड़ा तेरा चौदा पंद्रा पंद्रा चैनल लिया फिर एक दो तीन तीन चैनल लेके चमते वाले चैन से डबल क्रोसेट बनाएंगे चैन को काउंट करेंगे तो दो डबल क्रोसेट तेन तो इसी तरह से परते एक चैन से डबल क्रोसेट बनाकर लेना है हमें तुछे लिए वीडियो में बने रहे हैं मैं इससे पुरा करके दिखाती हूँ फुर कर लिया है आडियो आप समय है इस तहरह से इस रोग को आप कंपलिट कर लीजेगा फिर आप हमタ एड जान लेना है कि थे तया लेकर 4 double क्रोशेट बनाना है चैन को count करेंगे तो 5 double crochet हुआ तो 2 double crochet बना 3 और 1 4 तो 4 double crochet बना करेंगे और चैन को count करेंगे तो 5 double crochet होगा फिर हमें chain लेना है 1 chain लेना है 1, 2, 3, 4 3 chain skip करना है और 4 वाले chain से 5 double crochet बनाना है तो 2 double crochet 3 4 5 फिर 2 chain लेंगे वापस इसी जगह से 5 double crochet होगा बनाएंगे 1 2 3 4 5 5 फिर 1 chain लेंगे और 3 chain skip करेंगे 4 वाले chain से double crochet बनाएंगे तो टोटल 5 double crochet बना कर लेना है फिर्ट्स बहुत ही simple design है और अगर आप crochet चलाना जानते हैं तो आप इसी असानी से बना लेंगे तो साइड से भी हमें 5 double crochet बनाना है फिर हमें सेम प्रोसेस को repeat करना है 3 chain लेना है और 3 chain लेकर 4 double crochet बनाना है 4 double crochet बनाएंगे फिर एक chain लेंगे एक chain लेंगे और यहां से जहां हमने 2 double chain बनाया था वहीं से 5 double crochet बनाएंगे 1 double crochet 2 3 4 5 5 double crochet बनाएंगे फिर 2 chain लेंगे वहापस रिशी जगह से 5 double crochet बनाएंगे तो 5 double crochet बनाकर हमें लेना है और एक chain लेंगे फिर साइड का 5 double crochet बनाएंगे तो फ्रेंड्स हमें सेम प्रोसेस को रिपीट करके बनाना है आपको जितना बड़ा बनाना होगा उतना बड़ा बना लेजेगा आप अपने गेट के हिसाब से इसका लेंद लेजेगा तो सेम प्रोसेस को रिपीट करना है बहुत ही इजी है इसे बनाना अगर आप क्रोसेस चला न जानते है तो आप इसे असानी से बना लेंगे तो चलिए एक रव और बना कर दिखा दिती हूं ताकि आप अच्छे से इसे समझ जुआ फिर सेव में सेम प्रोसेस को रिपीट करना बनाना है एक चैन लेना है और यहां से फाइब डबल क्रोशेट फिर दो चैन वापस यहीं से फाइब डबल क्रोशेट फिर साइड का फाइब डबल क्रोशेट बनाकर त्यार करना है फ्रेंड्स अगर आपको और भी दिजैनर दिजैनर तोरण करती या तोरण कर जाएं तो आप मेरे चैनल को जाकर देख सकते हैं में बहुत साड़ा वीडियो अप्लोड कर रहा है और वीडियो को लाइक कान न भुले और अब और प्रेन फेमिली के सबस्क्राइब करें अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि नेक्स टाइम मैं कोई भी वीडियो अप्लोड करो तो उसका नौटिफिकेशन सब्सक्राइब आप तक पहुंच सके तो चलिए वीडियों बने रहें इसे बना कर दिखाती हूं तो इसी तरह से हमें रेपीट करके इसे त्यार करना है तो चलिए मैं इसे बना कर दिखाती हूं तो फ्रंट्स अमने इस तरह से इतना बनाए है आई होप आप समझ गया हूंगे आप अपने गेट की हिसाब से इसका लेंद लेजागा हमने अपने गेट की हिसाब से लिया है तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिजयान के साथ थेंक यूँ